Sentimentally का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sentimentally का अर्थ होता है कोई भी चीज़ जो सेंटिमेंटल होकर की जाती है उसे हम Sentimentally कहते हैं, यानी कि भावुकतापूर्ण ढंग से या भावात्मक रूप से। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपनी पत्नी से भावात्मक रूप से जुड़ा हुआ है तो आप कहेंगे he is sentimentally attached to his wife. He is sentimentally attached to his wife. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह आपके साथ अविस्मरणीय रूप से भावात्मक रूप से जुड़ा हुआ है तो आप कहेंगे it is sentimentally attached to you unforgettable. It is sentimentally attached to you unforgettable.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।